मित्रों नमस्कार, मैं मयंक त्रिपाठी Nakshatra Rahasya चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो में यह जानकारी देंगे कि किस देवी देवता की, किस भगवान की पूजा अर्चना यदि आप करते हैं तो आप धनवान बन सकते हैं। इसीलिए मैंने थंबनेल में लिख रखा है किस भगवान की पूजा बनाएगी धनवान। तो यदि आपकी मेष लग्न है या मेष राशि है तो आपको चाहिए जीवन पर्यंत भगवान सूर्य को अर्घ दें या आप गुरुवार का व्रत रखें। विष्णु भगवान के किसी भी अवतार की यदि आप पूजा करते हैं तो निश्चित मानिए कि आपके घर में सुख समृद्धि और धन आने से कोई भी नहीं रोक सकता। इसके बाद बात करें अगर वृषभ राशि की, तो यदि आपकी वृषभ राशि है तो माता दुर्गा की पूजा करना और शनि देव की पूजा करना आपके लिए सर्वोत्तम होगा। यदि आप धनवान बनना चाहते हैं तो आपको यह उपाय करना ही पड़ेगा। बात करेंगे मिथुन राशि की, तो यदि आपकी मिथुन राशि है और धन सुख समृद्धि आप चाहते हो तो ओम गं गणपतये नमः इस मंत्र का रेगुलरिटी से 108 बार जप करें और प्रत्येक बुधवार को जाकर के गणेश जी के दर्शन जरूर करें। अगर आपकी कर्क राशि है तो धनवान बनने के लिए आपको भगवान शिव की आराधना करनी चाहिए। भगवान शिव को प्रत्येक सोमवार को चरणामृत जरूर चढ़ाएं और ओम नमः शिवाय या नमः शिवाय का कम से कम 108 बार प्रतिदिन पाठ करें। अगर आपकी सिंह राशि है तो धनवान बनने के लिए गणेश जी की पूजा करना या माता दुर्गा के किसी भी अवतार की पूजा करना आपके लिए सर्वोत्तम रहेगा। आप पूजा करके सुख समृद्धि पा सकते हो, धनवान बन सकते हो। अगर आपकी राशि तुला है तो तुला राशि के व्यक्तियों को चाहिए कि जीवन पर्यंत गणेश जी की पूजा करें, साथ ही साथ शनि महाराज को जो है दीपदान करें, यानी कि चार मुखी दीपक जलाएं। अगर आपकी राशि वृश्चिक है और आर्थिक रूप से आप परेशान रहते हो तो आपको हनुमान जी की शरण पकड़नी चाहिए। हनुमान जी की चालीसा पढ़ सकते हो, हनुमान जी का मंत्र आप जप कर सकते हो। साथ ही साथ प्रत्येक मंगलवार और शनिवार आपको हनुमान जी के दर्शन जरूर करने हैं। अगर आप धन से परेशान हो और आपकी राशि धनु है तो आपको चाहिए आप कुछ करें या न करें, भगवान विष्णु के किसी भी अवतार की यदि आप पूजा करते हो तो यकीन मानिए सुख समृद्धि धन वैभव घर में आने से कोई भी नहीं रोक सकता है। आप श्री राम जी की पूजा कर सकते हो, कृष्ण भगवान की पूजा कर सकते हो या स्वयं विष्णु भगवान की पूजा कर सकते हो।
अगर आप मकर राशि के व्यक्ति हैं तो ऐसे में आपको जीवन पर्यंत शनि महाराज की पूजा करनी चाहिए या माता काली की भी आप पूजा कर सकते हो। अगर इनकी पूजा आप करते हो तो यकीन मानिए निश्चित ही आपको धन का लाभ होगा, जीवन पर्यंत सुख समृद्धि धन वैभव आपको मिलता रहेगा। अगर आपकी कुंभ राशि है तो आपको धन के लिए, सुख समृद्धि के लिए जीवन पर्यंत शनि महाराज के साथ साथ हनुमान जी की भी पूजा अर्चना करनी चाहिए ताकि धन सुख समृद्धि आपके पास मिलती रहे। और बात करेंगे अंतिम राशि मीन की, तो यदि आपकी मीन राशि है, धन से पैसे से आप परेशान रहते हो तो भगवान विष्णु की पूजा करना, भगवान राम की पूजा करना या भगवान कृष्ण की पूजा करना आपके लिए सर्वोत्तम रहेगा। आप इन तीनों देवताओं में से किसी भी एक देवता की रेगुलरिटी से पूजा करिए, उनके दर्शन करिए, निश्चित रूप से आपको आर्थिक लाभ होगा। धन, वैभव, सुख, संपदा, गाड़ी, मकान, बंगला, वाहन आपको मिल जाएगा। मित्रों, जब आर्थिक रूप से कोई भी व्यक्ति परेशान होता है तो उसको कुछ ना कुछ उपाय जरूर करने पड़ते हैं। यदि आप उपाय करते हैं तो आपकी तरक्की होना तय है, और यदि आप सिर्फ वीडियो सुनते हैं तो फिर जैसा चल रहा है वैसा ही चलता रहेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मयंक त्रिपाठी को अनुमति दीजिए, कल मिलेंगे। नमस्कार।